हेलो ट्रेडर, मेरा नाम है Aryan Pal, boom trade में आपका स्वागत है। अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं Nifty, Bank Nifty या फिर किसी स्टॉक में, इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं किसी स्टॉक में, तो Stop Loss और Target लगाने का जो सही तरीका है इस वीडियो में हम डिटेल में सीखने वाले हैं। Stop Loss लगाने का जो सही तरीका है, Target सेट करने का क्या सही तरीका है, इस वीडियो में हम डिटेल में सीखने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। हमें बहुत सारे कमेंट आए हैं कि सर हमें Stop Loss लगाने में प्रॉब्लम होती है। जैसे मान लीजिए पहली प्रॉब्लम क्या है सबकी कि अगर मान लीजिए हमने क्या बताया था आपको Stop Loss लगाने का जो तरीका है कि अगर मान लीजिए कोई रेजिस्टेंस है उसका ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है, उसका एक कैंडल ने यहाँ पे क्या किया है, ब्रेकआउट किया है, तो हम क्या बोलते हैं कि इसके लो के नीचे जो कैंडल ब्रेकआउट किया हुआ है उसके लो के नीचे हमारा Stop Loss रहेगा, एसएल रहेगा। तो लोगों में जो कन्फ्यूजन है वो है कि जो हमें कमेंट करके बोलते हैं, ये बोलते हैं कि सर हमें प्राइस कैसे कैलकुलेट करेंगे। जैसे मान लीजिए कि अगर हमने Bank Nifty में अगर ये देखिए छत्तीस हज़ार का हमने कॉल बाई किया हुआ है, छत्तीस हज़ार का सी बाई किया हुआ है, दो सौ रुपये प्रीमियम दे के, ठीक है, हमने छत्तीस हज़ार का कॉल बाई किया हुआ है, दो सौ रुपये प्रीमियम दे के, ठीक है, अगर ये कैंडल ब्रेकआउट किया हुआ है, इसके लो के नीचे Stop Loss रहेगा, तो हम प्रीमियम मतलब प्राइस में कैसे कैलकुलेट करेंगे कि हमारा जो Stop Loss रहेगा एक सौ साठ का होने वाला है या एक सौ चालीस का होने वाला है या फिर एक सौ सत्तर का होने वाला है, हम प्राइस पे कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये बहुत ही लोगों में कन्फ्यूजन है। तो आज की इस वीडियो में आपका जो भी डाउट है Stop Loss लगाने से और Target लगाने से, वो सारा का सारा क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो। वीडियो में आप हमारे कमेंट किया करिए, आपके कमेंट करने से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए अब देखते हैं कि Stop Loss लगाने का और Target लगाने का सही तरीका क्या है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि Bank Nifty का यहाँ पे चार्ट लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे Bank Nifty का चार्ट लगा हुआ है। अब यहाँ पे हम आपको Stop Loss और Target लगाने का सही तरीका बताने वाले हैं, जिसको मैं खुद यूज़ करता हूँ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो लोगों का पहला सवाल क्या था कि जैसे सर आप ये बताते हैं कि मान लीजिए इसका ब्रेकआउट हुआ है, ये कैंडल ब्रेकआउट किया हुआ है, तो इसके लो के नीचे हमारा Stop Loss रहेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए ये इसने पैंतीस हज़ार आठ सौ को ब्रेकआउट किया हुआ, तो हम यहाँ पे पैंतीस हज़ार आठ सौ का क्या करेंगे, कॉल बाई करेंगे, ठीक है। तो इस वक्त हमने तीन सौ रुपये प्रीमियम देख के कॉल बाई किया हुआ है, तो मेरा Stop Loss कितना होने वाला है, ठीक है, दो सौ अस्सी होगा या फिर दो सौ साठ होगा या फिर दो सौ चालीस होगा। हम कैसे कैलकुलेट करेंगे कि यहाँ पे जो एसएल है हमारा इस प्रीमियम में हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो देखिए सिंपल तरीका है कि ट्रेडिंग को आप इतना आसान बनाओ कि आपका दिमाग कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो मैं तरीका यूज़ करता हूँ, आपको क्या करना है कि प्राइस पे कभी भी आपको Stop Loss नहीं लगाना है, इसको भूल जाना है, इसको काट दो।
ठीक है, एकदम आसान बनाना है, एकदम आसान तरीका हम बताते हैं आपको। प्राइस पे कभी भी आपको स्टॉप लॉस नहीं लगाना है, ठीक है। आप लोग करते क्या हो कि जैसे मान लीजिए कि आपने तीन सौ रुपये प्रीमियम देके यही पैंतीस हज़ार आठ सौ का आपने कॉल बाई कर लिया है। जैसे ही आप बाई करते हो, आप क्या करते हो, सीधे स्क्रीन पे आ जाते हो और वहाँ पे जो प्रॉफिट लॉस दिखता है ना स्क्रीन पे, यहाँ पे माइनस चार सौ या फिर प्लस सिक्स ऐसा दिख चालू होता है, दिखना चालू हो जाता है प्रॉफिट लॉस। आप लगते हो इसको देखने और फिर क्या देखने लगते हो कि हमने तीन सौ में बाई किया हुआ है प्रीमियम देखे तो अभी तीन सौ बीस चल रहा है या, या फिर दो सौ अस्सी चल रहा है, कितना चल रहा है, ये लगते हो देखने और चार्ट को देखना आप भूल जाते हो। तो हमने आपको क्या बताया कि सबसे पहला काम जो है कि अगर आप एंट्री ले लिए हो, आपने बाई कर लिया है, तीन सौ में बाई कर लिया है, अच्छी बात है, कोई बात नहीं है, ब्रेकआउट हुआ है, अच्छी बात है, आपने तीन सौ प्रीमियम दे के बाई कर लिया है, आपको प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है, ना कि प्रीमियम देखना है कि हमने तीन सौ दिया है तो अभी कितना चल रहा है। आपको सीधे आ जाना है चार्ट पे और आपको स्टॉप लॉस जो हम, हम जैसे लगाते हैं, हमारा जो तरीका है लगाने का, हम प्राइस पे कभी भी स्टॉप लॉस नहीं लगाते, ठीक है। आप, आप लोग क्या करते हो, कंफ्यूज रहते हो कि कितने प्राइस पे लगा दें। अगर हम तीन सौ पे ख़रीदे हैं तो हम कितने प्राइस पे लगा दें, दो सौ अस्सी पे लगा दें या फिर दो सौ साठ पे लगा दें, इस तरह से आप कंफ्यूज रहते हो, ठीक है। और जैसे आप zerodha यूज़ करते हो, ठीक है, या फिर आप स्टॉक यूज़ करते हो, उसमें जाते हो, या स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना चालू कर देते हो कि चलो दो सौ अस्सी आएगा तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। आप, आप ऑप्शन बायर हो, ठीक है, आप ऑप्शन बायर हो, आपको हमेशा मोमेंटम में एंट्री लेना है, उसमें फटाक से स्टॉप लॉस मिलता है और फटाक से टारगेट के लिए चल देता है। तो आपको कभी भी प्राइस पे स्टॉप लॉस नहीं लगाना है, ये ध्यान रखना है। पहली चीज़, प्राइस पे आपको स्टॉप लॉस नहीं लगाना है। अगर आपने एंट्री ले लिया है तो आपको प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है, ठीक है। अगर आपने एंट्री ले लिया है तो आपको पीएनएल जो प्रॉफिट लॉस दिखता है स्क्रीन पे उसको नहीं देखना है और ना ही प्रीमियम देखना है, क्योंकि आपने अगर तीन सौ में प्रीमियम दिया है तो आपको प्रीमियम देखना ही नहीं है। आपको सीधे चार्ट पे आना है, वहाँ पे आपको स्टॉप लॉस और टारगेट सेट करना है। जब तक स्टॉप लॉस हिट नहीं होता आपको बने रहना है और स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है अगर टारगेट की तरफ मार्केट जा रहा है तो। चलिए वो बताते हैं वो तरीका अब हम आपको, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि जैसे यहाँ पे हमने क्या बताया था, एक डबल, एक यहाँ पे डबल मतलब कि बॉटम जो होता है ना, डबल बॉटम डब्लू की तरह एक पैटर्न बना हुआ है, ठीक है। तो हमने क्या बताया था कि प्राइस एक्शन में कि जब भी इसका ब्रेकआउट होगा हमें एक अच्छी खासी मोमेंटम मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं स्टॉप लॉस और टारगेट लगाने का तरीका। तो ये डबल बॉटम है, ठीक है, हमने देखा डबल बॉटम बना हुआ है, ये निकलाइन हो गई और इसका जो ये यहाँ पे क्या हुआ है, ब्रेकआउट हो चुका है ये कैंडल। अब सही, सही तरीका क्या है कि जैसे इसका ब्रेकआउट हुआ है यहाँ पे हमें एंट्री लेना है फटाक से यहाँ पे, ठीक है, ब्रेकआउट पे एंट्री लेना है और मेरा जो स्टॉप लॉस रहेगा, जो कैंडल ब्रेकआउट करती है, रूल है कि उस कैंडल के हल्का सा नीचे आपका एसएल लगा देना है, स्टॉप लॉस लगा देना है, ठीक है। अब लोगों में कन्फ्यूजन क्या रहता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे ब्रेकआउट किया तो अभी क्या चल रहा है, मान लीजिए ये जो in the money, in the money या फिर एट द मनी का आपको कॉल बाई करना है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, पैंतीस हज़ार आठ सौ का सी हमें बाई करना है। मान लीजिए उस वक्त हमें ये 320 में मिला हुआ है, ठीक है, 320 में मिला हुआ है, 35,800 का सी हमें, तो आपने इस पर एंट्री ले लिया, 320 में आपने बाई कर लिया। अब आपको प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है स्क्रीन पे आके, और ना ही आपको प्रीमियम देखना है जो चल रहा होगा, कितना चल रहा होगा, आपको बंद कर देना है। सीधे आपको कहाँ आना है, चार्ट पे आना है। चार्ट पे आपको कहाँ स्टॉप लॉस है आपका, ये स्टॉप लॉस है आपका, यहाँ पे, यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस है। अब आपको क्या करना है कि एक टूल लेना है, यहाँ पे जाना है, ठीक है। आपको ये लॉन्ग पोजीशन दिख रहा है, यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन, अगर आपने बाई साइड गए हैं तो आपको लॉन्ग पोजीशन पे क्लिक करना है। अगर आप सेल साइड गए हैं, अगर, अगर आपने पुट बाई किया है तो आपको शॉर्ट पोजीशन देखना है, ठीक है। तो अभी हम हमें ब्रेकआउट हुआ है तो हम लॉन्ग पोजीशन बना लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था, ठीक है, ये, ये जो निकलाइन था उसका ब्रेकआउट हुआ था, और हमें टारगेट क्या लेना है, टारगेट हमें लेना है अगला रेजिस्टेंस, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे अगला रेजिस्टेंस हमारा क्या है, अगला रेजिस्टेंस हमारा क्या है कि ये हमारा अगला रेजिस्टेंस था, तो हम यहाँ पे एक टारगेट ले लेते हैं कि हमारा यहाँ टी वन हमारा टारगेट रहेगा, ठीक है। अब हमारा स्टॉप लॉस क्या है इसमें, हमारा स्टॉप लॉस क्या था कि इसका ब्रेकआउट हुआ है, इस कैंडल ने हम एंट्री लिए हैं और ये कैंडल का जो लो है यहाँ पे स्टॉप लॉस है, ठीक है। तो अब ये जो देखिए लाल वाला है, एक मिनट, अब देखिए ये जो लाल वाला है यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और स्टॉप लॉस ऐसे सेट करते हैं, तो ये जो पूरा लाल वाला एरिया है हमारा क्या है, स्टॉप लॉस एरिया है, ठीक है। अब हमारा टारगेट क्या है, यहाँ पे हमारा टारगेट है। अब हमने टारगेट कैसे सेट किया कि जहाँ से मार्केट गिरा था वहाँ पे मतलब इसका रेजिस्टेंस है, तो वहाँ तक वो फिर से जाके वापस रेजिस्टेंस लेगा, तो हम यहाँ पे हमने टारगेट ले लिया, ओके, टारगेट ले लिया हमने। यहाँ पे डबल बॉटम बना था, नीचे के साइड में डब्लू डब्लू बना था, डबल बॉटम, इसका यहाँ पे नेकलाइन का ब्रेकआउट हुआ था, हमने यहाँ पे एंट्री लिया था और हमारा स्टॉप लॉस इस कैंडल के लो के नीचे हमने स्टॉप लॉस लगा दिया। तो ये जो हरा वाला है पूरा हमारा टारगेट है, ठीक है, और जो ये रेड वाला, जो ये रेड वाला पोर्शन है हमारे लिए क्या हो जाएगा, स्टॉप लॉस हो जाएगा। आपको प्राइस पे मैंने बता दिया पहले ही, प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है और ना ही आपको प्रीमियम देखना है और उसको बंद कर देना है, सीधे चार्ट पे आना है आपको, ठीक है, क्योंकि आप ऑप्शन बायर हो। अगर मान लीजिए यहीं पर अगर घूमता रह गया तो प्रीमियम तो घटेगा ही घटेगा, वहाँ पे स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा, फिर भी आपको माइनस शो, शो होगा वहाँ पे, अगर देखते रहोगे आपके इमोशन के साथ खिलवाड़ होगा, ठीक है, आपका इमोशंस आपके अंडर में कंट्रोल में नहीं रहेगा, आप वहाँ पे निकल जाओगे और सही ट्रेड भी रहेगा और यहाँ पे टारगेट मिल जाएगा, फिर आप पूरा दिन अपने आप को कोसोगे। तो इस तरह से आपको प्राइस पे नहीं लगाना है, आपको सीधे चार्ट पे आना है, ठीक है, आपको चार्ट पे आना है। अब मान लीजिए हमने यहाँ पे लगाया स्टॉप लॉस यहाँ, अब मान लीजिए अगर स्टॉप लॉस हिट तब तक नहीं होगा जब तक इस रेड वाले पोर्शन के नीचे एक रेड कैंडल क्लोज नहीं हो जाती। आप एंट्री कैसे लिए थे, एंट्री लिए थे जब यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था, सेम इसी तरह स्टॉप लॉस कब हिट होगा, जब इसका यहाँ पे जो हमारा स्टॉप लॉस है उसका क्या हो जाए, ब्रेकडाउन हो जाए, मतलब एक, एक कैंडल यहाँ पे क्लोज हो जानी चाहिए, तब हम समझ जाएंगे कि हमारा जो स्टॉप लॉस है अब वो क्या हो गया है, हिट हो चुका है। यहाँ पे अब क्लोज हो जाएगी तो हमारा स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा, हिट हो जाएगा। कई कई बार क्या होता है कि यहाँ पे आने लगता है, नीचे आने लगता है, लेकिन क्लोज नहीं होता है, डंडी बना देता है और मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाता है। इसलिए हम बोलते हैं कि आपको सीधे चार्ट पे आके यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाना है, ठीक है, इस तरह से। अब जैसे मान लीजिए अब स्टॉप लॉस नहीं हिट हो रहा है, अगला यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी, तो आपको क्या करना है, प्रॉफिट आपको बुक करते कर, करने के लिए आपको स्टॉप लॉस क्या करना है, ट्रेल करना है। अब स्टॉप लॉस अगली कैंडल जो बनी उसके लो के नीचे आपका स्टॉप लॉस हो जाना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस हो गया, यहाँ पे स्टॉप लॉस हो गया आपका। अब इसके नीचे अगर कोई कैंडल क्लोज हो जाएगी तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, अगर नहीं हो रहा है तो हमें बने रहना है। अब अगली बार क्या होगा कि जो कैंडल बनेगी अब उसके लो के नीचे हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, ठीक है। अब उसके लो के नीचे हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, तो अब इसके लो के नीचे हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। हमने ट्रेल कर रहे हैं, यहाँ पे स्टॉप लॉस ट्रेल कर रहे हैं, हम स्टॉप लॉस ट्रेल करना सीख रहे हैं। तब इसके नीचे अगर क्लोज होगी तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, हम वहाँ पे निकल जाएंगे। अगर नहीं हुआ, मार्केट ऊपर जा रहा है, जहाँ रेड कलर बनी, अब उसके नीचे हमारा स्टॉप लॉस हिट लग जाएगा और उसके नीचे हमारा स्टॉप लॉस होगा, ठीक है। कुछ इस तरह से यहाँ पे ये रेड कैंडल बनी तो यहाँ पे इसके नीचे अगर क्लोज होगा तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, नहीं हो रहा है तो हमें क्या करना है, बने रहना है। फिर से यहाँ पर डंडी बन रहा है इधर, तो फिर से हमें वहाँ पे स्टॉप लॉस लगा देना है, ठीक है। इसके नीचे हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, जब तक हिट नहीं हो रहा है हमें बने रहना है टारगेट के लिए। और देखिए यहाँ पे हमें टारगेट लगभग मिल गया है, ये जो हमारा टारगेट था यहाँ पे जाके फिर से वापस मार्केट रजिस्टेंस लिया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से आपको प्राइस पे कैलकुलेट करके अगर आपने तीन सौ रुपये, ढाई सौ रुपये या दो सौ अस्सी रुपये दे के प्रीमियम खरीदा हुआ है, तो आप चाहते हैं कि हम प्राइस पे प्रीमियम, प्राइस पे स्टॉप लॉस लगाएं, तो आपको ऑप्शन ट्रेडिंग में आपको क्या करना है, प्राइस पे स्टॉप लॉस नहीं लगाना है। एंट्री आपने ले लिया है, आपको प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है, सीधे चार्ट पे आना है और चार्ट पे आपको यही तरीके से स्टॉप लॉस लगाना है और यही तरीके से आपको ट्रेल करना है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे और बताता हूँ मैं आपको, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे मान लीजिए हमने एक साइडवेज मार्केट था, ठीक है, यहाँ पे मार्केट साइडवेज था, तो अब हमें पता था कि इसको अगर नीचे निकालेगा तो मार्केट में एक अच्छी मोमेंटम मिलेगी नीचे की साइड में, अगर ऊपर निकालता तो ऊपर के साइड में मोमेंटम मिलता, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ है कि आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या हुआ है कि नीचे के साइड में इसने यहाँ पे ब्रेक कर दिया हुआ है, ठीक है। अब मान लीजिए अगर आप यहाँ पे एंट्री लेते हैं, ठीक है, अगर आप यहाँ पे एंट्री लेते हैं तो आपका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, ये कैंडल का हाई, तो मान लो हम मान लीजिए हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर हो गया। अब आप एंट्री ले लिए, अगली कैंडल बन गई, ठीक है, अगली कैंडल आपके अगेंस्ट गई, आपके आपके डायरेक्शन में गई, बन गई। तो अब हमें क्या करना है, स्टॉप लॉस को ट्रेल कर देना है। फिर से यहाँ पे आना है, आप इस वक्त शॉर्ट पोजीशन बना रहे हैं, पुट साइड में जा रहे हैं, यहाँ पे आपने एंट्री लिया था, आपका स्टॉप लॉस यहाँ था, ठीक है, टारगेट हमारा ये था। ये कैसे था हमारा टारगेट, क्योंकि यहाँ पे मार्केट बार बार रेजिस्टेंस ले रहा था, तो हम यहाँ पे अपना टी वन Target वन यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे Target ले लिया, ठीक है। स्टॉप लॉस और Target, Target कैसे सेट करते हैं, जैसे मान लीजिए अगर आप पुट साइड जा रहे हैं तो अगला जहाँ पे सपोर्ट था हमारे लिए वो Target हो जाएगा। तो अगला सपोर्ट हमें आप देख सकते हैं, ये हमारे लिए अगला सपोर्ट होगा। क्यों? क्योंकि बार बार मार्केट यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा था, ठीक है। इसका ब्रेकआउट करके गैप अप ओपन होकर यहाँ पर गया हुआ है, तो ये हमारे लिए अब सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम पहला Target ले सकते हैं, इस तरह हमारा Target हो गया। तो यहाँ पर हमने लिख दिया टी वन, ठीक है। हमारा, हमारा स्टॉप लॉस इसके ऊपर है, तो जब तक स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा हमें निकलना नहीं है, हमें बने रहना है। आपको प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है, ठीक है। आप जो प्रीमियम में बाई कर लिए हैं उस प्रीमियम को नहीं देखना है, नहीं तो आपका जो इमोशंस है आपके कंट्रोल में नहीं रहेगा और आप गलत डिसीजन ले लोगे, और आप सही ट्रेड भी लिए रहोगे तो आप निकल जाओगे लॉस में, ठीक है। तो आपको प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है। तो जैसे अगली कैंडल आपके डायरेक्शन में गई तो आप उसके ऊपर आपका स्टॉप लॉस हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम ले लेके आ गए, अब इसके ऊपर हमारा स्टॉप लॉस हो गया, ठीक है। इसके ऊपर हमारा स्टॉप लॉस हो गया। अभी भी देखिए ग्रीन बन रहा था, फिर भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है, हमें बने रहना है। फिर से मार्केट यहाँ पे देखिए नया लो लगा दिया। अब फिर से हमें क्या करना है, स्टॉप लॉस ट्रेल करना है, ठीक है। अब स्टॉप लॉस हमारा क्या हो गया, ये वाला हो गया। क्यों? क्योंकि इसका ब्रेकडाउन हुआ है यहाँ पे, तो अब हमारा स्टॉप लॉस ये हो गया। तो जब तक देखिए यहाँ पे भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है, फिर से बने रहना है और हमें Target पे आके हमें प्रॉफिट बुक कर लेना है इस तरह से। अगर मान लीजिए बाई चांस आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे था, अगर मार्केट यहाँ पे जा रहा है, डंडी बना रहा है ऊपर साइड में, कोई बात नहीं, बने रहना है, क्योंकि आप प्रॉफिट लॉस नहीं देख रहे हैं। जैसे ही इसके ऊपर अच्छी खासी कैंडल क्लोज हुई, आपको सीधे आपका समझ जाना है कि मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया है और मेरा लॉस हो चुका है और हमें निकल जाना है यहाँ से, नहीं तो मेरा ज़्यादा लॉस हो जाएगा। और आपको उस दिन ट्रेडिंग नहीं करना है, आपको अगले दिन इंतजार करना है अपने सेटअप का, ठीक है। आज जो आप प्राइस एक्शन सेटअप सीखते हैं वो अगर आप 10 बार उस सेटअप पे एंट्री लेते हैं तो आपका 7 या 8 बार आपका Target मिलेगा, चार, 3 या 4 बार आपका स्टॉप लॉस हिट हो सकता है, ठीक है। तो स्टॉप लॉस हिट होगा तो छोटा लॉस होगा, अगर Target मिलता है तो बड़ा प्रॉफिट होता है आपका। तो जो प्रोफेशनल ट्रेडर होते हैं इसी रूल को फॉलो करते हैं कि वो बड़े प्रॉफिट करते हैं, ठीक है, बड़े क्या करते हैं, प्रॉफिट करते हैं और स्मॉल लॉस करते हैं, ठीक है। ये भी आपको ही फॉलो करना है। और कभी भी आपको हद से ज़्यादा आपको लॉट नहीं बढ़ाने हैं ऑप्शन ट्रेडिंग में। आज आप एक लॉट से कर रहे हैं, दो चार दिन बाद आप, आप ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएंगे, वहाँ पे आप लॉट बढ़ा देंगे, 4-5 लॉट बढ़ा देंगे। हो सकता है जो ये 3-4 बार स्टॉप लॉस हिट होता है इसी दिन हो जाए जिस दिन आप लॉट बढ़ाए हो, तो आपका ज़्यादा लॉस हो जाएगा। अगर आप 5000 प्रॉफिट करते हो तो आप ज़्यादा खुश नहीं होते हो, लेकिन अगर आप 3-4 हज़ार अगर लॉस कर लिए ना तो आपका पूरा दिमाग खराब हो जाता है उस दिन, तो आप ओवर ट्रेडिंग करने लगते हो। तो इस चीज़ से आपको बचना है, ठीक है। अब फिर दिखाते हैं आपको कि स्टॉप लॉस और Target कैसे सेट करना है। देखिए ये चीज़ हमने वहाँ पे पोस्ट किया हुआ था कि ये ट्रेंड लाइन हमने पोस्ट किया हुआ था कि ये ट्रेंड लाइन जा रहा है, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन जा रहा है। इसका अगर हमें अगर मिल गया अगर नीचे के साइड में ब्रेकडाउन, तो हमें अच्छी खासी नीचे के साइड में मोमेंटम मिलेगी, ठीक है। तो ये कैंडल मान लीजिए पंद्रह मिनट का ये टाइम फ्रेम है, और वो हमें इंट्राडे में पंद्रह मिनट पे एनालिसिस करना है और पाँच मिनट पे एंट्री लेना है इंट्राडे के लिए, ठीक है। बाकी हमें ट्रेंड पहचानने के लिए हमें मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस करना है, वन वीक और फोर आवर और पंद्रह मिनट और वन डे टाइम फ्रेम पे। इत, इतने टाइम फ्रेम पे आपको क्या करना है, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है, सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करना है, तब आपको पता चलेगा कि ट्रेंड क्या है। पंद्रह मिनट पे इंट्राडे के लिए एनालिसिस करना है और पाँच मिनट पे आके आपको एंट्री लेना है। ये हमने आपको बता रखा है प्राइस एक्शन के part 2 कोर्स में, ठीक है। अब यहाँ पे मान लीजिए अगर हम पाँच मिनट पे जाते हैं एंट्री लेने के लिए, पाँच मिनट पे, तो हम इधर आते हैं, इसको छोटा करते हैं। अब यहाँ पे देखिए पाँच मिनट पे हमारा यहाँ पे कैंडल ने ब्रेक कर दिया हुआ है। तो अब हमारा क्या होगा कि जो कैंडल ब्रेक की है ना उसके हाई का स्टॉप लॉस, ठीक है, लगा के हमें एंट्री ले लेना है। और जो हमारा टारगेट रहेगा जहाँ पे मार्केट ने अगला मतलब कि हमारा सपोर्ट रहेगा, तो अगला हमारा सपोर्ट कहाँ पे है, कुछ इसके पास में हमारा अगला सपोर्ट था यहाँ पे, ठीक है। तो इसके पास में हमें यहाँ पे टी वन मिल जाता, टारगेट वन, तो हमें यहाँ पे प्रॉफिट यहाँ पे टारगेट लगा दिया हमने टी वन, ठीक है। और स्टॉप लॉस हमारा क्या लगा दिया, जो कैंडल ब्रेकआउट की है उस कैंडल के हाई के थोड़ा सा ऊपर आपको स्टॉप लॉस लगा देना है, तो ठीक है। इतना सिंपल है। सिर्फ आपको सीधे एंट्री लेते ही आपको प्राइस पे स्टॉप लॉस नहीं लगाना है, सीधे चार्ट पे आना है, ठीक है, आपको स्टॉप लॉस लगाना है। और ये जो मतलब कि आपको ट्रेडिंग व्यू में ये सब सारे टूल्स मिल जाएंगे, ये इसी टूल्स में आपको स्टॉप लॉस यहाँ पे मिल जाता है, लॉन्ग पोजीशन और लॉन्ग पोजीशन और शॉर्ट पोजीशन। अगर आप कॉल बाई किए हैं तो लॉन्ग पोजीशन लगा दीजिए, अगर पुट बाई किए हैं तो आप शॉर्ट पोजीशन लगा दीजिए। तो यहाँ पे हम पुट बाई कर रहे हैं क्योंकि ब्रेकडाउन हो चुका है, तो यहाँ पे हम शॉर्ट पोजीशन लगा दिए हैं, ठीक है। तो ये लाल वाला हमें कहाँ लाना है, जो कैंडल ब्रेक की हुई है उसके हाई के थोड़ा सा ऊपर लाल वाला लाल वाला कर देना है। और टारगेट हमारा कहाँ था, जहाँ पे हमारा सपोर्ट था। तो जब तक देखिए, जब तक यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा तब तक हमें नहीं निकलना है। आ, ये कैंडल के नीचे फिर से एक कैंडल क्लोज हुई तो हमें स्टॉप लॉस तुरंत ट्रेल कर देना है। अब इसके हाई के ऊपर हमारा स्टॉप लॉस हो गया, इसके हाई के ऊपर हमारा स्टॉप लॉस हो गया। अब फिर से इसके नीचे अगर कोई कैंडल क्लोज हुई, फिर से हमें अब उसके हाई के ऊपर स्टॉप लॉस लगा देना है, ठीक है, उसके हाई के ऊपर स्टॉप लॉस लगा देना है। देखिए स्टॉप लॉस हिट नहीं हो रहा है, अभी तक हम बने हैं। फिर से हमें ट्रेल कर देना है यहाँ पे, फिर से हमें स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट नहीं हुआ है, फिर से हमें इसी तरह बढ़ते जाना है, यहाँ पे आ जाना है, अभी तक स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है, हमें बने रहना है, ठीक है। और फिर से हमें यहाँ पे टारगेट पे यहाँ पे आके हमें प्रॉफिट बुक कर लेना है।
ठीक है, यहाँ पे आके हमें प्रॉफिट बुक कर लेना है। तो इस तरह से आपको स्टॉप लॉस और टारगेट सेट करना है। समझ में आया आपको? आपको न कि प्राइस पे जाके स्टॉप लॉस लगाना है। ये मेरा तरीका है स्टॉप लॉस लगाने का। स्टार्टिंग में हम भी प्राइस पे लगाते थे तो हिट हो जाता था, ठीक है। अब स्टार्टिंग में हम भी एंट्री लिए कि नहीं, प्रॉफिट लॉस लगते थे देखने, और हमारी साइकोलॉजी पूरी बिगड़ जाती थी और सही ट्रेड पे भी हम निकल जाते थे, लॉस में निकल जाते थे, जो सही ट्रेड भी रहता था। तो इस, इस वजह से हमने देखा वहाँ पे कि जब हम प्राइस एंट्री ले लिए हैं, प्रॉफिट लॉस नहीं देख रहे हैं, सिर्फ हम चार्ट को देख रहे हैं और स्टॉप लॉस ट्रेल कर रहे हैं, तो मैक्सिमम बार हमारा जो टारगेट ही मिला हुआ है और हमने टारगेट लेके ही छोड़ा है, ठीक है। मान लीजिए बाई चांस यहाँ पे स्टॉप लॉस था आपका, इसके ऊपर क्लोज हुआ, निकल जाओ, कोई बात नहीं, ठीक है, छोटा लॉस हो जाएगा एक लॉट में आपका, ठीक है, दो से तीन हज़ार तक आपका मान लीजिए लॉस हो रहा है, लेकिन टारगेट इसमें आपको सात से आठ हज़ार रुपये फिर सात से दस हज़ार रुपये तक का भी आपको प्रॉफिट हो जाता है Bank Nifty में एक लॉट में, ठीक है। तो इस तरह से ये तरीका है, ये इसी तरीके से आप इसमें आपका जो सक्सेस रेट है, रेट है वो बढ़ जाएगा और सही ट्रेड में आप बने रह पाओगे। अगर गलत ट्रेड हुआ तो आपको पहले ही पता चल जाएगा और आप यहाँ पे स्टॉप लॉस ले लोगे, ठीक है। आपको प्राइस पे नहीं लगाना है। अगर आपने तीन सौ में ख़रीदा हुआ है तो आपको प्राइस पे लगाना है, उसको देखो ही मत ना, एंट्री ले लिया कोई बात नहीं, चार्ट पे आ जाओ फटाक से। ब्रेकडाउन हुआ है, एंट्री लो, स्टॉप लॉस यहाँ पे सेट कर दिया है। अब स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाओ, अगर टारगेट की तरफ जा रहा है मार्केट, अगर देख लो स्टॉप लॉस हिट हो रहा है यहाँ पे, तुरंत निकल जाओ, तुरंत स्टॉप लॉस तुरंत लो, तुरंत निकल जाओ, रुकना नहीं है यहाँ पे, ठीक है। रुक, रुक गए तो आप बड़े लॉस में कन्वर्ट हो जाओगे, ठीक है। डिसिप्लिन और मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट बहुत मायने रखता है यहाँ पे स्टॉक मार्केट में, ट्रेडिंग में। ये सिक्सटी परसेंट काम करता है रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट और डिसिप्लिन, ठीक है। यही लोगों को नहीं आता है, यही लोग नहीं फॉलो करते हैं, बाकी फोर्टी परसेंट तो फॉलो करते हैं। ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना आता है, प्राइस एक्शन आता है, दुनिया भर का इंडिकेटर आता है, तो ये फोर्टी परसेंट में आते हैं, ये सब भी यूज कर लेते हैं, लेकिन यही लोगों को नहीं आता है, ये कर ही नहीं पाते हैं ना, डिसिप्लिन नहीं है उनके अंदर, उनको डेली ट्रेड करना है, ठीक है। प्रोफेशनल ट्रेडर हमेशा सेटअप बनने का इंतजार करते हैं, तो इसलिए उनको कम लॉस होता है। और आप लोग क्या करते हैं, डेली ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, न आपके पास रिस्क मैनेजमेंट है, न आपके पास मनी मैनेजमेंट है, ठीक है, ये सब चीज़ें है ही नहीं है, ट्रेडिंग साइकोलॉजी नहीं है, तो आप इसमें सिक्सटी परसेंट में आपको नॉलेज नहीं रहता है, फोर्टी परसेंट नॉलेज लेके आप एंट्री करोगे तो लॉस करोगे ही। तो जब सौ नंबर का एग्जाम है तो सौ नंबर में आप जब चालीस नंबर ही सीख पा रहे हो तो चालीस नंबर ही मिलेगा आपको, सौ नंबर कहाँ से मिलेगा? तो ये पूरा आपको सीखना पड़ेगा, रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट और ट्रेडिंग साइकोलॉजी, ठीक है। और ट्रेडिंग साइकोलॉजी और रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट के ऊपर हम एक पार्ट वाइज वीडियोज़ लाएंगे, तो इस चैनल पे आप सब्सक्राइब कर, कर लें, बने रहें, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, उसको देख लेना। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि स्टॉप लॉस हमें कभी भी, स्टॉप लॉस हमें कभी भी प्राइस पे नहीं लगाना है, ठीक है। स्टॉप लॉस हमेशा हमें एंट्री लेने के बाद प्रॉफिट लॉस को नहीं देखना है और सीधे हमें आ जाना है कहाँ पे, चार्ट पे आना है। अगर ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे एंट्री लेते हैं तो उस कैंडल के ऊपर जब तक एक कैंडल क्लोज नहीं होती हमें नहीं निकलना है वहाँ से, ओके। एक और एग्जांपल दिखाते हैं आपको, जैसे कि ठीक है, एक और एग्जांपल आप यहाँ पे देखिए। चलिए, ये चीज़ हमने वहाँ पे पोस्ट किया हुआ था Telegram पे बना के कि मार्केट मोमेंटम देने वाला है। ठीक है, अगर आप Telegram पे होंगे तो आपको पता होगा। हमने ये चीज़ पोस्ट किया था कि यहाँ और ये चीज़ मार्केट एक रेंज में है। ठीक है, ये सबसे बेस्ट सेटअप है हमारा। जब भी मार्केट एक रेंज में रहता है ना तो हम वहाँ पे तुरंत अपनी आँख कान नाक सब खोल लेते हैं कि मार्केट कब जब जैसे ब्रेकआउट करे हमें वहाँ पे एंट्री लेना है और हमें एक अच्छा खासा वहाँ पे टारगेट मिलेगा। तो हमने बताया था कि यहाँ पे बार बार सपोर्ट ले रहा है, रेजिस्टेंस ले रहा है, इंतजार करो, अगर नीचे ब्रेक करेगा तो हमारा पहला टारगेट ये रहेगा, अगर ऊपर ब्रेक करेगा तो हमारा पहला टारगेट जो हमारा रेजिस्टेंस रहेगा। ठीक है, तो अब रेजिस्टेंस हम कैसे पता करेंगे हमारा, तो हम बड़े टाइम फ्रेम पे जाएंगे जहाँ से मार्केट यहाँ पर रेजिस्टेंस लेके गिरा हुआ था। ठीक है, यहाँ से रेजिस्टेंस लेके गिरा हुआ था, यहाँ पर रेजिस्टेंस लेके गिरा हुआ था, तो हमें वहाँ पर टारगेट अपना सेट कर देना है। जैसे कि ये यहाँ पे बार बार सपोर्ट ले रहा था, तो प्राइस एक्शन में क्या होता है कि जो सपोर्ट था अगर उसको उसका नीचे साइड में अगर टूट गया है, ब्रेकडाउन हो चुका है, तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस हो जाएगा। तो हमारा पहला प्रॉफिट यहाँ पे हमें टारगेट वन ले लेना है। ठीक है, इस तरह से हमें टारगेट सेट करना है। तो अब हमने बताया कि ये भैया हमारे लिए क्या था, एक जोन था, इसका यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, हमें यहाँ पे एंट्री लेना था। ठीक है, तो देखिए कभी कभी ब्रेकआउट होता है तो ब्रेकआउट होता ही टारगेट देता है, कभी कभी ब्रेकआउट होता है, रिटेस्ट होता है तब टारगेट देता है। ठीक है, तो इन दोनों कंडीशन में आपको एंट्री कैसे लेना है कि मान लीजिए अगर ब्रेकआउट हुआ है तो आपको वन लॉट से वन लॉट आपको एंट्री ले लेना है। अगर फिर से रिटेस्ट हो रहा है तो आपको इस बार दो लॉट बढ़ा देना है। ठीक है, अगर रिटेस्ट हो रहा है, अगर कंफर्म हो गया कि रिटेस्ट हो चुका है तो आपको दो लॉट बढ़ा देना है। तो ये कैसे कंफर्म होगा कि ये रिटेस्ट हो चुका है कि जब भी ये देखिए यहाँ पे रिटेस्ट करने आएगा तो यहाँ पे कोई बुलिश सिग्नल बनेगा, यहाँ पे एक कैंडल बनी हुई है बुलिश इंगल्फिंग, तो ये हमारा कंफर्मेशन हो गया है कि मार्केट अब रिटेस्ट कर चुका है और यहीं पे आपको दो लॉट ऐड कर देना है। ठीक है, और अब बाकी आप ब्रेकआउट पे एक लॉट तो एंट्री लिए ही हो। अब हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा, इस कैंडल के लो के नीचे हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। ठीक है, तो आपको सीधे एंट्री लेते ही आपको प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है, प्रीमियम नहीं देखना है, आपको सीधे यहाँ पे आना है टूल में। आपने लॉन्ग पोजीशन बनाया है क्योंकि ब्रेकआउट हुआ है तो आप कॉल बाई किए हुए हैं और आपका स्टॉप लॉस उस कैंडल के लो के नीचे लग चुका है। ठीक है, इस तरह से ये कैंडल ब्रेकआउट किया था तो आपका स्टॉप लॉस वहाँ पे लग चुका है। अब आपको इस तरह से ट्रेल करते जाना है, ट्रेल करते जाना है। ठीक है, तो ट्रेल करते जाना है, फिर एक बार रिटेस्ट का वेट करिए, यहाँ पर रिटेस्ट हुआ तो आपको दोबारा लॉट ऐड कर देना है। अगर आप मान लीजिए इसी वक्त आप कंफ्यूजन में स्टॉप लॉस ट्रेल कर रहे हैं तो यहाँ पे स्टॉप लॉस ट्रेल किए, फिर आया स्टॉप लॉस ट्रेल किए, तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे निकल जाना है, प्रॉफिट बुक कर लेना है अगर एक लॉट से एंट्री लिए हो तो। ठीक है, तो यहाँ पे भी आपका प्रीमियम यहाँ पे जो Bank Nifty का जो प्रीमियम है अगर ब्रेकआउट होता है तो यहाँ पे जो लोग पुट बाई किए रहते हैं और ट्रैप हो जाते हैं तो बहुत जल्दी से ही प्रीमियम बढ़ता है। ठीक है, तो इतने मोमेंटम में ही आपका सत्तर से अस्सी रुपये यहाँ पे प्रीमियम बढ़ चुका रहता है, ठीक है। जब रिटेस्ट हुआ तो इस बार और आपका यहाँ प्रीमियम बढ़ चुका रहता है और यहाँ से यहाँ तक के लेके आपको लगभग दो सौ से तीन सौ आपको प्रीमियम बढ़ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हमें यहाँ पे एंट्री लेना है और स्टॉप लॉस लगाना है। स्टॉप लॉस कभी भी प्राइस पे नहीं लगाना है। जो कैंडल ब्रेकआउट किया उस कैंडल के लो के नीचे, ये कहीं ब्रेकआउट किया होता है, जो भी स्ट्राइक प्राइस चल रहा हो, कहीं ब्रेकआउट किया हो, बस उस, उस कैंडल के लो के नीचे हमारा स्टॉप लॉस है। जब तक उसके नीचे नहीं हमारा क्लोज होता तब तक मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं है, हम नहीं निकलेंगे, ठीक है। आपको निकलना ही नहीं है, मार्केट आपके डायरेक्शन में जरूर जाएगा। अगर आप ये सब देखते रहोगे ना प्रॉफिट लॉस, तो उसमें क्या आपका माइनस शो करेगा, वहाँ पे तुरंत यहाँ पे देख रहे हो यार इसके नीचे आ रहा है, ये आ रहा है, क्लोज भी नहीं हुआ, और वहाँ पे निकल जाओगे, एग्जिट कर जाओगे। जैसे एग्जिट करोगे आप फिर वहाँ पे जब मार्केट टारगेट दे देगा तो पूरा दिन अपने आप को कोसोगे, टेंशन में हो जाओगे, आपकी साइकोलॉजी खराब हो जाएगी। तो ये मेरा तरीका है, हम कभी भी प्राइस पे स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं। अगर ऑप्शन खरीदे हैं तो कितने प्रीमियम खरीदे हैं, प्रीमियम पे कभी भी हम स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं, हम सीधे चार्ट पे आ जाते हैं। तो ये तरीका है, ये सिंपल तरीका है, इस सिंपल तरीके को आप फॉलो करिए स्टॉप लॉस लगाने में, जिसको मैं फॉलो करता हूँ। और टारगेट और, और सेट कैसे करते हैं, अगर आप, अगर आपने पुट बाई किया हो तो अगला सपोर्ट हमारा टारगेट टी वन रहेगा, अगर आपने कॉल बाई किया हुआ तो अगला रेजिस्टेंस हमारा टारगेट वन रहेगा, ठीक है। इस तरह से हम सेट करते हैं। बाकी Nifty एंड Bank Nifty का एनालिसिस वीडियो हम डेली अब अपलोड कर रहे हैं, तो उसका जो चैनल है लिंक डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज़ उसको जा कर के आप सब्सक्राइब कर लें। हम उस पर डेली Nifty Bank Nifty का एनालिसिस वीडियो लाएंगे। जैसे पहले हम Telegram पे आपको पोस्ट करते थे चार्ट पैटर्न बना के, तो अब हम उसका वीडियो फॉर्म में चैनल पे अपलोड करेंगे। तो उसके लिए हमने नया चैनल बनाया हुआ है। अगर इस चैनल पे हम डेली अपलोड करेंगे तो इतना सारा वीडियो हो जाएगा कि जो नॉलेज वाली वीडियो है, प्राइस एक्शन का कोर्स है, ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी का वीडियो है, वो नीचे चला जाएगा। तो जो चैनल पे विजिट करेंगे उनको दिखेगा नहीं, इसलिए हमने एक नया चैनल बनाया हुआ है मार्केट boom trade एनालिसिस से, जिसमें Nifty, Bank Nifty और स्टॉक का भी हम एनालिसिस वीडियो डालेंगे। तो प्लीज़ जाकर के उसको सब्सक्राइब कर लें। I hope आपको कुछ समझ में आया होगा, सीखने को मिला होगा, समझने को मिला होगा। आप जाइए चार्ट पे प्रैक्टिस कीजिए कि किस तरह से हमें स्टॉप लॉस लगाना है और किस तरह से हमें टारगेट सेट करना है। स्टॉप लॉस आपको फिर से रिवाइज कर देते हैं, कभी भी प्राइस पे नहीं लगाना है, ठीक है, कभी प्राइस पे नहीं लगाना है। एंट्री करते ही आपको प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है, ठीक है, ना फिर प्रीमियम देखना है आपको। सीधे आपको चार्ट पे आना है। अगर ब्रेकआउट हुआ है तो उस कैंडल के लो के नीचे आपका स्टॉप लॉस है, जब तक हिट नहीं होगा आपको नहीं निकलना है और स्टॉप लॉस को ट्रेल करते जाना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए वीडियो में, आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है। शेयर कीजिए अपने दोस्तों में जिनको इसकी ज़रूरत है। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।